नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं आपके साथ युवराज। बंगाल विधानसभा चुनाव में भारी बहुमत से जीत के बाद ममता बनर्जी लगातार दिल्ली दौरे पर हैं। पाँच दिवसीय दिल्ली दौरे के दौरान ममता बनर्जी लगातार विपक्ष के नेताओं के साथ-साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी अभी तक मिल चुकी हैं। उनकी मुलाकात के अगर फहरिस्त बताई जाए तो उन्होंने फिलहाल अभी तक सोनिया गांधी, राहुल गांधी और कई बड़े नेताओं से मुलाकात कर ली है। वहीं बीते गुरुवार को ममता बनर्जी ने महान फिल्मकार और फिर एक गीतकार जावेद अख्तर और उनकी पत्नी शबाना आजमी से भी मुलाकात की है। अब मुलाकात के बाद एक और खबर यह उठ रही है कि जिस प्रकार बंगाल में खेला होवे के नारे का भरपूर उपयोग किया गया था, तो वही ममता बनर्जी ने खेला होवे के नारे पर अब एक गाना बनाने का अनुरोध जावेद अख्तर से कर दिया है। इसको लेकर आखिर गीतकार जावेद अख्तर ने ममता बनर्जी से क्या कहा है, आपको इस खबर के बारे में विस्तार से बताते हैं कि किस प्रकार ममता बनर्जी का नारा खेला होवे अब एक गाने के रूप में भी भारत में प्रस्तुत किया जाने वाला है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ने गुरुवार को जाने माने गीतकार और कवि जावेद अख्तर से तृणमूल कांग्रेस के स्लोगन खेला होवे पर गाना लिखने का अनुरोध किया है। जावेद अख्तर और शबाना आजमी ने कल ममता बनर्जी से बातचीत की। ममता बनर्जी चार दिनों की दिल्ली यात्रा पर हैं। इस दौरान उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी के अलावा विपक्ष के कई नेताओं से मुलाकात की है। बंगाल सीएम ममता बनर्जी से मिलने के बाद जावेद अख्तर ने बताया है कि वह किसी के लिए भी व्यक्तिगत रूप से नहीं झुक सकते। उन्होंने बताया कि अब देश में फिलहाल परिवर्तन होना चाहिए। देश में अभी भी कई जगह तनाव है, ध्रुवीकरण का मुद्दा है, कई लोग आक्रामक बयान देते हैं, हिंसा की घटनाएं होती हैं। यह शर्म की बात है कि दिल्ली में सांप्रदायिक दंगे हो जाते हैं, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि बंगाल ने हमेशा क्रांतिकारी आंदोलनों का नेतृत्व किया है। अख्तर ने ममता से मुलाकात के बाद बताया कि बंगाल का इतिहास है कि इसने क्रांतिकारी आंदोलनों का नेतृत्व किया है। बंगाल के कलाकार और बुद्धिजीवी ममता का समर्थन करते हैं। उनकी जीत पर बधाई भी ममता बनर्जी को दी है। बनर्जी से मुलाकात कर कलाकारों को रॉयल्टी देने का आश्वासन देने वाले विधेयक का समर्थन करने के लिए भी धन्यवाद दिया है। अख्तर ने यह भी कहा है कि परिवर्तन में विश्वास करने के लिए वह बंगाल को ही चुन रहे हैं। अब वह भारत के लिए लड़ना चाहते हैं। महत्वपूर्ण सवाल यह है कि आखिर विपक्ष के तौर पर क्या ममता बनर्जी को पूरा देश चुनेगा। गीतकार जावेद अख्तर से जब चर्चा में आए खेला होवे नारे के बारे में पूछा गया तो उन्होंने यह जवाब दिया कि नारे को अब किसी समर्थन की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने बताया कि अब यह चर्चा से आगे निकल चुका है। अख्तर के बोलते समय चुपचाप खड़ी ममता बनर्जी ने चुटकी लेते हुए कह दिया है कि खेला होवे से अब एक नया गाना बनना है।
तो जिस प्रकार ममता बनर्जी ने बंगाल विधानसभा चुनावों में एक तरह से भाजपा का सुपड़ा साफ कर दिया था, तो वहीं उनका जो स्लोगन था खेला होबे, वो भी पूरे देश में अभी भी फिलहाल जागृत है। आपको बता दें कि जिस प्रकार से उनकी मुलाकात शबाना आजमी और मशहूर गीतकार जावेद अख्तर से हुई है, तो इसको लेकर भी अब अटकलें लग सकती हैं कि उनके नारे यानी खेला होबे पर जावेद अख्तर जल्दी एक नया गाना बना दें। बता दें कि जिस तरह से जावेद अख्तर ने ममता बनर्जी का समर्थन किया है और कहा है कि देश में अभी भी माहौल ठीक नहीं है, सांप्रदायिक मुद्दे उठ जाते हैं और फिर ध्रुवीकरण किया जा रहा है, इसको लेकर तमाम देशवासियों को बचना चाहिए। उन्होंने खुले तौर पर ममता बनर्जी का साथ दिया है और कहा है कि ममता बनर्जी ने अकेले दम पर भाजपा को रोक दिया। तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।